हेलो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल उत्रकंद 360 में और आज हम बात करेंगे वास्कोड इगामा के आगे से तो इसके पहले से हमने जो वास्कोड इगामा के बारे में पढ़ लिया था थोड़ा सा देख लेते हैं तो वास्कोड इ यहां से जो एक अच्छा प्रस्ट के बन सकता है लेकिन 1524 वास्कोड ठूल भारत भारत बहता तो प्रस्त में बनाकर ब्हेजा गया तो शो मैं पृत-गाल कर राजा कौन था तो जोन में ठटा है थील्ट इब दौब क सकता है तो अच्छे लेवल क्यों आप गुरूप सी लेवल की तैयरी करों तो यहां से प्रस्तन बन जाएंगे बहुत आसानी से प्रस्तन बन जाते हैं फिर पैड्रो अलबरेज के बारे में देखा था पंदरासों इस पी में इसने क्या किया था पुर्तिगाली एक अभियान यहां पर कालीकट पहुंचा और इसने कालीकट बंदरगा में अर्विजाज जम्मोरिन को दे दिया था तो यह सब चीजा हमारी हो चुकी थी करम हमने देख लिया था किस प्रकार से हम याद करना है जिन्होंने यह वीडियो देख रहे हैं जो पहला मतलब इससे पहले कि जो वीडियो है वो जरूर देख ल कोचीण नाम हुआ करताथा और कोचीण को क्या कहा जाता अरब सघर की रानी कहा जाता है तो इसलिए पुर्ट कालियों का में तारेट किया था कि कोचीन पे भी क्या करना अपना कफ़ूर बना यह अर आगे हम देखेंगे कि यहाँ पी मुख्यले भी किसको बना देते हैं क को बना बनाते हैं जब अलबु करकाएगा तो क्या करेगा कोचीन को अपना मुख्याले बनाएगा या राजदानी बनाएगा तो अरब सागर की रानी तो यानि कोचीन पर जिसका कभजा अब काफी पावरफुल माना जाता था उसमें तो चलिए यहां पर कोची हमने देख ल पहला गवर्नर आएगा वो होगा अलमीडा हम नोट्स में लिखेंगे इसको आगे से लेकिन थोड़ा सा एक फिगर अपने दिमाग में बना लेते हैं अच्छे से तो अलमीडा को क्या करेंगे यह भीजे गए यहां पर गवर्नर बनाकर पंद्रसों पांच इस वी में आए सब्से मैं इसमेर न प्रस्त में से एक है अब अलमीडा को यहां पर यह कहा और रियर करें आपको क्या करनी समूद्र पर इस वाले इलाके पर समूद्र अपना प्रभुत्व इस्तापित करना है तो इसने क्या किया था था मीडा ने एक सांथ जलकी नीती अपना यह थि कह सकते हैं इस नीती में क्या था देखिए अल्मीडा को सरकार की तरब से यानि कि पुर्टगाल की जो राजा थे पुर्टगाल की जो सरकार थी कह लीजिए यहां की तरब से एक आदेश ताकि कुछ ऐसी व्योस्ता बनाओ कि हिंद महासागर के ब्यापार पर पुर्टगाली नियंतरन इस्तापित हो सके अधा क्या होता फिर अल्मीडा समुद्र पर पर परबूत तो बनाना चाता और इसी को हम क्या कहते हैं सांत जलकी नीती कहते हैं तो यह आपको ध्यान रखना है कि सांत जलकी नीती अल्मीडा के द्वारा चलाई गई थी इसके बाद यहाँ पर यह जब समुद्र रुपर पर्बूत तो अपना स्थापित करना चाहता है तो इसी करम में इसके यहाँ पर एक यूध होता है बहותी मेहत्पूर्ण मुंबई के पास में यहाँ पर एक चॉल बंदरगा है चौल बंदरगा तो यहाँ पर एक युद्ध लड़ा जाता है और इसमें किन किन की बीच में युद्ध होता है देखी एक गुजरात धियान रखेंगे मिस्र और तुर्की और यहां पर 509 में इनको फिर वह रहा देता है और दीव के योध में हराता है फंदले सो आट में जो चौल कर यूद बीग का यूद्व अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं इसको इसके बाद जो 1509 में मैं आपको बता रहा हूँ कि दीप का यूद लड़ा जाता है और दीप का किला यहां पर दीप का किला भी बनाते हैं फिर पुर्तगाली आप देख लेते हैं पुर्तगाली गवर्नर यहां पे भी कुछ ऐसे फ policy यानि सांथ जलकी नीती अपना इसने सांथ जलकी नीती क्या है यहाँ पे सरकार की तरफ से इसको आदेश था कुछ ऐसी वियोस्ता बनाओ कि जो हिंद मासागर का एरिया है जो छेतर है वहाँ पर पूरा पूर्टगाली व्यापार क्या हो सके हम वहाँ पे अपना कब्जा क कर सके चौल का यूद फंद्रा सो आठ इसवी में लड़ा गया महाराश्टर के पास में महाराश्टर के पास में लड़ा गया और चौल बंदर का है वर्त वहां क्या बोलते हैं महाराश्ट में था तो अलमीडा का यूद किस से होता है गुजरात मिस्र और तुर्की की मौत हो जाती है और बेटे की मौत से बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है दुखी हो जाता है 1508 में देखिए इसको जाना था वापस क्योंकि 1508 में क्या होता है अल्बू करक को भारत का गवर्नर बना चुके थे अल्बू करक इसके बाद हमारा गवर्नर रहेगा तो 1508 में अल् कि अलमीडा चाहता था कि मैं इस युद्ध की हार का बदला लू जो 1508 में चौल का युद्ध लड़ा गया है यहां पर सहयुक्त सेना थी जो गुजरात मिस्रत तुर्की की यहां से जब अलमीडा हारता है और दूसरा कारण क्या था बेटे की मिर्ति हो जाती है तो उसके अं बेटे की मौत का यहां बदला ले देता है तो 1508 की हार का बेटे की मौत का बदालेता है तो इहँड़ा रखेंगी इस अब पेर इसको किताबों में लिखा गया है, seul का दुटिया युद कहा गया है, घीक है, इस परकार से प्रसन बन सकता है, अलमिरा के द्वारा चौल का दुटिया युद कब लड़ा गया है तो यहां पे प्रसन इस परकार से बनने की संभावन है, आप देखेंगे यहां पर जो चौल का जो थोड़ा सा थोड़ा और देख लेते हैं इसको पंदरा सो आठ इस पी में देखे पुर्त गालियों की जब सक्ति बढ़ रही थी तो इस सक्ति को बढ़ती वी सक्ति को रोकने के लिए मिस्र के सुल्तान ने मिस्र के सुल्तान ने क्या किया था हुआ हैं नगर के सास को ने भी क्या किं यहां पर साहे था करीं तो लगातर बैक टू बैक दो युद्ध हुरे हैं फंदरसौ आठ में अर हम इतियास की बात करें यहां पर पर प्राचीन इतियास में लेकर जाने या मद्देकाले निपिक ए जाएं तो back कि तुर्की राज्य की इस्तापना हो जाती है तो ग्यारा सो एकाडवे में पिर्थी विराज्चावान जब गौरी को हरा देते हैं उसे माप कर देते हैं और गौरी एक साल तक कड़ी मेहनत करता है और यहाँ पर किसको हरा देता है पिर्थी विराज्चावान को हरा देता है बैक टू बैक युद्ध होएं देखिए यहां पर 1508 में यह हार गएं अलमीडा 1509 में जीत गएं ठीक उसी प्रकार से देखेंगे पिर्थिवरा चवान यहां पर जीत गे थे पहले लेकिन बाद में हार गएं बैक टू बैक युद्धों की अगर हम बात करें तो 1549 और 1440 के देखिए 14 का युद्ध लड़ा गया था हमायू और सेरसा की बीच में जहां पर हमायू क्या करता है हार जाता है फिर बैक टू बैक दूसरा युद्ध 1540 में होता है कन्नौच का युद्ध जिसे बिलग्राम की युद्ध के नाम से जानते हैं तो यहां पर भी हमायू हार का 1191-92 में आपको बताई दिया तो यहां से देखिए प्रस्ण कई वार जो सबसे ज़्यादा प्रस्ण मनता है चाहे आप किसी भी एक्जाम को उठाके देखेंगे तो बहुत दी हाई लेवल का एक्जाम होगा तो वहां पर यह प्रस्ण मनने की समामना है ग्रूप सी के हिसाब से यू की पेसी के इसाब से भी नहीं है इतना महत्पून लेकिन अगर आप अच्छे लेवल की तैयारी कर रहे हैं जैसे के वीएस हो गया एन वीएस हो गया या या यूपी पीजीटी में प्रस्ण में पूछा जा सकता पर वक्ता के अग्जाम में तो पंदरसव पांच में अंजावीडा कनूर तता किलवा में या पर दुर्ग क्या होए थे इस्तापित किये गए थे अब हमारा अगला जो है दूसरा गवर्नर है अल्बुकर्ग सबसे ज उसस्तापक कि भर वश्तिव सनस्तापक कि इसको क्यों कहा गया इसको हम डीटेल बेवी देखें गे तो यहां पर देखेंगे हम कोचीन को इसने मुख्याले राजदानी बनाया देखें कोचीन मैंने अपको बताया ही एक और श्राश को चीया है और już कहा पढ़ता है केरल मे बात करें देखिये फंद्रसू 310 इसमी में बाहरत आ गया था कमांडर के रूप में और को चींड में पहले पुर्तगाली दुर्ग का निर्मान किया यह मैंने आपको बताई दिया है poss Limma तो पंद्रह सो तीन इस्वी में क्या है ये भारत आ चुका था पंद्रह सो आठ इस्वी में इसको क्या बनाया गया था गवर्नर बनाया गया था लेकिन मैंने आपको बताया था कि जो इससे पहले अलमीडा था उसने क्या कर लिया था अल्बुकर को कैद कर लिया था क्योंकि वो क्या चाहता था अपनी चौल की हार का बदला लेना चाहता था इसके बाद हम देखेंगे अगला फैक्ट है जो 1510 में 1510 में बीजापूर के सुल्तान यूसुप आदिल सा से गोवा जीता तो देखिए बीजापूर के सुल्तान यूसुप आदिल सा के कंट्रोल में था उस रहें और कब तक इस पर कब जा रहेगा 1961 इस भी तक इसमें कब जा रहेगा लगभग लगभग यह मान के चलिए साड़े 400 साल तक पुर्त गालियों ने गुवा पे कब्जा करके रगा था और अगर हम बात करें आ जादी कि जब हम आ तिथी भी लिख लीजेगा 19 दिसंबर तो 19 दिसंबर 1961 को और उस समय आपर पुर्त गाली जो गवर्णर कौन थे डे सिल्वा ठीक है धियान रखेंगे क्या नाम था डे सिल्वा पूरा नाम भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं वासलो डे सिल्वा तो यह पुर्त गाली अंत तो अपनी हार मान लेगा यह और 1961 में फिर क्या होता है गोवा भारत में सामिल हो जाता है के इंद्रसासित प्रदेश बनता है उसके बाद हम देखते हैं कि 1987 में गोवा को क्या मिलता फिर राज्य का दर्जा मिलता है तो 19 दिसंबर 1961 का दिन हमारे बहुत मैत्यपूर है क्यो गोवा यहां पर जीत लिया है किसने अल्बू करकने और यह मैं बहुत ही महत्तव पूर्ण प्रसने यह एक्जाम में कई वर मनता है तो इसको याद कैसे कर सकते हैं आप देखे थोड़ा सा अगर मैं कोचीन की बात करो यहां पर कि कोचीन किस्ता अपना कब हुई थी देख वरहं पेस्तान से कभ यह गोवा जीता किया 10 था मैं मैं तो कहते हैं हम कि आप 10 बार ॉपर यह यह ऌपर जीत लिये पृत्त गालिओं ने अब देखें गे अब दोंगर पर नियां पूर्वी एसिया की महतपून मंडी थी तो मलक्का पर यहां पर 1511 में नियंतरे निस्ता फितवा यह प्रस्थ भी बहुत बारा था यह 10-11-15 यह बहुत महतपून है और 1515 में हार्मुझ पर अधिकार होता है जो कि फारस की खाड़ी मिशती थे तो फारस की खाड़ी मैं आप सती पर्था पर रोक लगाई और इसलिए अल्बू करको को क्या का जाता है राजा राम मोहन रहे का पुर्व गामी का जाता है क्योंकि हम आगे देखेंगे जब हम आधुनिक भारत पढ़ते हैं आगे तो वहाँ पर राजा राम मोहन रहे क्या करते हैं सती पर्था को रोग न यह भारतियों के फाइदे के लिए नहीं था इसमें उनका खुद का फाइदा था देखिए सती परता में क्या होता था पती मर गया तो पत्नी को भी सती होना पड़ता था उसको आग में वहां पर जला दिया जाता था तो अलबुकर्क ने इसके खिलाब क्या किया रोग चुकी है गोवा में अब देखिए जिस औरत का पती उसमें मर गया था तो उसको कोई अपनाता नहीं था उसमें क्योंकि देखिए बहुत एक इसम से बहुत ही पिछड़े सोच के मान सकते हैं उस समय, तो उस समय कोई अपनाता नहीं था, अपनाता नहीं था, तो फिर उनके खाने, पीने, रहने का बिवस्ता कैसे होगी फिर, तो इन्होंने क्या किया, अल्बु करक ने, सती परता फिरोक लगाई, अब वो औरतें मरेगी नहीं, यानि जिन्दा है तो अल्बु करक ने क्या क्या, जितने भी पुर्तगाली थे, उनको कहा कि अब क्या करो, अब इन हिंदू महिलाओं से बिवा करो, तो मैक्सिमम उन महिलाओं से बिवा हुआ, जिन, जो क्या थी, सती हो चुकी थी, जिससे क्या हो, जन्दसंक्या बड़े पुर्तगालियों की तो पूर्ट गालियों की जंद संक्या बढ़ाने के लिए एक उसने दूर दर्थी सूच का परीचाए दिया पहले तो उसने गोवा में सती बढ़ता पर रोक लगाई और फिर जो ओरतें सती हो चुकी थी वहाँ पर उसने क्या-क्या पूर्ट गालियों को बोला कि इन इसलिए तो गोवा में देखिए इसाई बहुत ज़्यादा है अब तक भी वहाँ पर इसाई काफी है तो जब 1961 तक इसलिए हम वहाँ पर हम गोवा को नहीं ले पाई अपने नियंदर में क्योंकि वहाँ पर इसाई बहुत ज़्यादा हो चुके थे और यह जो उसकी नीती देखिए 1961 तक इसलिए कभजा रख सके तो इसाईयों के संक्या काफी बढ़ चुकी थी गोवा में अलवुकर्क ने हिंदू महिलाओं से बीवा की नीती अपनाई और यह महत्रपुन प्रस्न है अलवुकर्क ने अपनी सेवा सेना में भारतियों की भरती करी अपनी सेना मे चीन के संचाओ दीपर बस्ति बसानी सुरू करी काफी डिफ हैक्ट हो जाuh चीन के संचाओ दीपर बस्ति बसाना या पर इसने सुरू कर दिती और गोवा में ही अलवुकर्क की कबड है इनमें से जो देखिए अगर हम अच्छे लेवल का एक्जाम है तो सभी महत्पुन ह वीजमन लेके तो प्रस्ण बंद जाते हैं आगला वीडियो अब हमारा रहेगा इसके बाद अलबुकर काहारा होचुका इसके बाद अलग जो आएंगे हमारे गवर्नर नीनो डी कुनना आएंगे और बाकी हम देखेंगे पुर्तगाली जो थे इन्होंने हमारे भारत को क्या दिया मतलब इनके नियंदरन की परकिरिया क्या थी और इनसे हमने क्या क्या सीखा और पुर्तगालियों के मुगलों के साथ क्या संबंद रहे इन पे भी अब भी हमारा एक वीडियो आएगा तो ठीक है अगर आपको वीडियो सही लगा तो कमेंट बॉक्स में जुरूर बताएं अब ताकि मैं अगले वीडियो ऐसे ही बनाता रहूं और एक उत्सावरदन भी होता है जब आप लोग कमेंट करते हैं त रन्यवाद